हेलो फ्रेंड्स, आज हम Champaran mutton की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं आपके साथ। इसको Ahuna mutton, Handi mutton बहुत सारे नामों से जाना जाता है। ये बनाने में बहुत ही आसान होता है और खाने में बहुत ही लाजवाब होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए देख लेते हैं इसको बनाना। सबसे पहले हम जितना मटन लेंगे उसकी हाफ प्याज ले लेंगे। यहाँ पर हमने डेढ़ किलो मटन लिया है और ये हमने साढ़े सात सौ ग्राम प्याज ली है, जिसको हमने बारीक काट लिया है। आप इसको नाइफ़ से भी काट सकते हैं। यहाँ पर हमने दो करछी सरसों का ऑयल एक पैन में गरम कर लिया है। इसको हम उतना गरम करेंगे जितना हम सब्जी के लिए ऑयल गरम करते हैं। इसमें से हल्का सा धुआं निकलना चाहिए, ये इतना गर्म होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ऑयल में से धुआं निकलने लग गया है। गैस को कर देंगे बंद और हम अपना मटन मैरिनेट कर लेंगे। ये हमारा डेढ़ किलो मटन है जिसको हमने अच्छे से धो करके वॉश कर लिया है। इसमें हमने ढाई इंच अदरक का टुकड़ा पीस करके डाला है, क्वार्टर टीस्पून हल्दी डाली है, टू टीस्पून लाल मिर्च डाली है, आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। वन टीस्पून गरम मसाला डाला है, थ्री टीस्पून हमने इसमें नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। थ्री टीस्पून धनिया डाला है, पिसा हुआ धनिया है ये। यहाँ पर हमने दो गांठ लहसुन की छील ली थी जो हमने साबुत इसमें डाल दिया है और एक गांठ लहसुन की हम साबुत डालेंगे। ये सारी प्याज इसमें हम ऐड कर देते हैं। यहाँ पर वन टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड करेंगे हम। और हमने जो तेल गरम किया था उसमें से आधा ऑयल हम यहाँ मैरिनेट करते समय डाल देंगे। इसको हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि सारे मसाले और प्याज अच्छे से मिल जाए। इसको मैरिनेट करके छोड़ने की ज़रूरत नहीं होती है, साथ साथ ही बना लिया जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो, दो करछी ऑयल गर्म किया था, हमने आधा मैरिनेट करने में डाल लिया था, आधा हम यहाँ पर इस हांडी में डाल लेंगे। और गैस का फ्लेम यहाँ पर हम मीडियम रखेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर हम तीन चार तेज़ पत्ता ले लेंगे, दो दालचीनी के टुकड़े हैं, छः सात लौंग हैं, हाफ टी स्पून जीरा है, चार छोटी इलायची हैं, छोटा सा जावित्री का फूल है, और बारह पंद्रह काली मिर्च हैं। ये तीन हमने बड़ी इलायची ले ली हैं। अब हम ये सारे मसाले इसमें ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, थोड़ा सा खड़े मसालों को चटक जाने देंगे। हमारे मसाले चटक गए हैं। अब हम इसमें मैरिनेट किया हुआ मटन ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इसको बनाना बहुत ही इजी होता है, कोई भी इसको आसानी से बना सकता है। यहाँ पर हम सारा मटन ऐड कर देंगे और इसको एक बार अच्छे से चला देंगे। तो फ्रेंड्स, हमने ये आज ही एक नई हांडी मंगाई है। इसको हमने अच्छे से वॉश करके और एक बार चार पांच गिलास पानी इसमें डाल करके उबाल लिया था। उसके बाद ये बहुत अच्छे से साफ़ हो जाती है। आप भी इस तरह से करें अगर नई हांडी आप मंगा रहे हैं। तो इसको हमने चला लिया अच्छे से। ये देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पर थोड़ा सा गूंदा हुआ आटा ले लेंगे और इसका ढक्कन हम अच्छे से लगा देंगे और चारों तरफ से इसको आटे से के साथ सील कर देंगे ताकि इसकी स्टीम बाहर ना आ सके। गैस को हम बिल्कुल सिम रखेंगे पूरे टाइम तक। अब हम इसको सिम गैस पर कम से कम 10 मिनट के बाद अच्छे से हिलाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसको हमें हर आठ आठ दस दस मिनट के बाद हिलाना है ताकि नीचे से सब्ज़ी लगे ना। अब यहाँ पर हमारी सब्ज़ी को बनते हुए सवा घंटा हो गया है। हमने इसको बंद कर दिया था, फ्लेम को बंद कर दिया था और उसके बाद पाँच मिनट तक सब्ज़ी को ऐसे ही छोड़ दिया था। उसके बाद हम इसको ओपन कर रहे हैं। तो नाइफ़ की सहायता से हम इसको काट लेंगे। ये देखिए, और सारा आटा हटा लेंगे और उसके बाद इसको खोलेंगे। यहाँ पर हमारा मटन बन करके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। इसको बनाने में हमें कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। ये देखिए फ्रेंड्स, हम इसके अंदर चमचे को इस तरह से थोड़ा सा चला लेंगे ताकि इसमें जो हमने प्याज, लहसुन वगैरह डाला है साबुत, वो पिस जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम आपको दिखा देते हैं कि ये सब्ज़ी कितने अच्छे से गल चुकी है। ये देखिए, ये बहुत अच्छे से टेंडर हो चुकी है। ये आपको जो ग्रेवी नज़र आ रही है, ये मटन में से और प्याज में से पानी जो निकला है उसी से बनी है। हमने इसमें पानी ऐड नहीं किया है। अब हम आपको इसको सर्व करके दिखाते हैं।
ये देखिए कितना बढ़िया इसका लुक लग रहा है और खाने में भी ये बहुत टेस्टी थी। तो आप भी बनाइए, खाइए और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपका मटन कैसा बना। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.